आप सुन रहे हैं अनुराख हुमार जीनियस के लिखी किताब I Love Hate Story मेरे यानी कृतिका के साथ Only on Book Audio राजनगर का एक ठीक ठाक होटल कई घंटों के सफर के बाद अक्षे और दीक्षा कानपूर से राजनगर पहुँचे थे और इसी साधारन होटल में ठहरे थे उसका कारण भी था एक तो उनके पास पैसे कम थे महंगे होटलों में ठहरने में खतरा था राजनगर के लगभग सभी महंगे होटलों में दीक्षा जा चुकी थी कोई जान पहचान वाला निकल जाता तो बहुत बड़ा खतरा हो सकता था दोनों कमरे में पलंग पर सुस्ता रहे थे एक बाद मुझे चक्कर में डाले हुए है देक्षा गंभीरता से सोचते हुए बोली क्या यही की यह जान की मोहन हमें धूड़ा कैसे हिल स्टेशन पर भी पहुँच गया और कानपूर में भी धूड़ा है तो जाहिरी है किसी प्रकार तो धूड़ा ही होगा उनके सुरोध बड़े तगड़े होते हैं यह तो अच्छा हुआ कि हमें दोनों बार वक्त रहते पता चल गया उनके बारे में हाँ तभी तो हम सेफ हैं वो कहते हैं न प्यार जब सच्चा होता है तो सारी काइनात सच्चे प्यार करने वालों को मिला देती है तो मुझे भी कुछ ऐसा ही लगता है अच्छा अब मैं अपने परिशित वकील साहब से मिलूंगा बात करूंगा और हम दोनों जल्दी से शादी कर लेंगे उसके बाद कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी सच्ची कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी कोई भी लफ़डा नहीं होगा अक्षे मुस्कुराया और नहानी के लिए बात्रों की तरफ बढ़ा देख्षा पहले ही नहा चुकी थी तुम नहालों में खाने का ओर्डर कर देती हूं देख्षा पीछे से बोली हाँ हाँ ठीक है अक्षे बात्रों में घुस गया देख्षा ने टेबल पर रखा फोन उठाया और रिसेप्शन का नंबर भुमाया पर पता नहीं क्यों दो तीन बार फोन लगाने पर भी फोन नहीं लगा तब उठी और दर्वाजा खोल कर बाहर गैलरी में गाई सीधी चलती हुई रिसेप्शन काउंटर पर पहुँची और खानी का ओर्डर दिया तथा फोन खराब होने की जानकारी भी थी हाई दिक्षा पीछे किसी ने पुकारा दिक्षा चौक कर पल्टी यह सोच कर घबरा गई थी कि यहां उसे जानने वाला तो कोई नहीं था फिर कौन था वो उसके सामने एक लड़की खड़ी थी दिक्षा के चहरे के भाव बता रहे थी कि वा उस लड़की को बिल्कुल भी नहीं जानती थी तुम मुझे नहीं जानती पर मैं तुम्हें अच्छी तरीके से जानती हूँ वे दिक्षा के चहरे के भाव को ताड़ गई थी और मुसकुरा भी रही थी तुम कौन हो, मैं तुम्हें नहीं जानती दिक्षब बिना चाहते हुए बोली मैं सुमाया हूँ तुमारी फ्रेंड जूही की फ्रेंड हूँ तीन-चार साल पहले हम दोनों साथ में पढ़ते थे फिर कॉले जाने के बाद अलग-अलग हो गए मैं पढ़ने के लिए दिल्ली चली गई थी जूही की घर दो-तीन बार मैं उससे मिलने भी गई हूँ वहाँ पर उसके कॉलेज की फोटोस भी देखी जहां पर तुम भी थी लड़कियों के साथ और मेरे पूछने पर जूही ने तुम्हारे बारे में बताया कि तुम उसकी बहुत अच्छी दोस्त हो ओ हां और अभी कुछ देर पहले मैंने तुमको अक्षय के साथ देखा तुम अक्षय को कैसे जानती हो देख्षा ने चौक कर पूछा स्कूल टाइम से वो भी मेरे साथ ही पढ़ता था तमाया ने बताया और फिर शणिक देर मौन रहने के बाद वापुना बोली वैसे एतराज ना हो तो एक कॉफी हो जाए एक्षली मैं भी अपने दोस्त का ही वेट कर रही हूँ तब तक शायद वो भी आ जाएगा देख्षा ने इनकार नहीं किया देख्षा कमरे में पहुँची तो अक्षे को फोन पर बात करते हुए देखा तब ही अक्षे ने क्रेंडिल जोंगे पर रखा अक्षे अभी अभी बात्रूम से निकला और कपड़े बदला हुआ था फोन सही हो गया क्या देख्षा ने पूछा हाँ क्यों खराब था क्या ये हाँ तब ही तुम मुझे खाने के लिए नीचे ओर देने जाना पड़ा वही मैंने फोन खराबी की शिकायद भी की थी शायद इतनी जल्दी तब ही ठीक हो गया अच्छा वैसे मैंने वकील से बात कर ली है अक्षे बोला क्या बात हुई उन्होंने विस्तार से चर्चा के लिए घर पर बुलाया है ओ तब ही वेटर खाना लेकर कमरे में आया खाना टेबल पर रखकर वह वापस चला गया फिर दोनोंने साथ में खाना खाया और अक्षे फिर वकील के पास जाने लगा अक्षे समहल कर जाना देख्षा चिंतित स्वर में बोली दोन्तवरी तुम अपना ख्याल रखो मैं जल्दी वापस आ जाऊंगा अक्षे लगबग दो घंटे बाद लोटा शाम होने वाली थी वकील नी क्या कहा देख्षा ने व्याकुल स्वर में पूछा उन्होंने कहा है कि काम हो जाएगा कोई भी विग्न बाधा नहीं आएगी सच? हाँ दर्वाजी पर दस्तक हुई अक्षे उठा और दर्वाजी की ओर बढ़ गया फिर उसने दर्वाजा खोला धड़ाक बाहर से लाज चली और अक्षे उचल कर कमरे के भीतर पलंग की नज़्दी किरा देख्षा हरबड़ा कर उठ बैठी अक्षे भी बड़ी फूर्ती से उठकर खड़ा हो गया था और फिर जब दो लोगों के साथ राधा मोहन को दर्वाजे के भीतर आते देखा तो दोनों के होश उड़ चुके थे बिजली सिगिरी उन दोनों पर चेहरों की चमक जाने लगी थी और राधा मोहन की आँखों से अंगारी बरस रहे थे कुछ अनिष्ठ होने की संभावना पूरी पूरी बंती दिखाई दे रही थी तुम लोग समस्ते क्या थे मेरी इज़्जत की धजियां उड़ा कर तुम दोनों शादी करके जिन्दगी गुजारोगे ऐसे मेरे जीते जी ये कभी नहीं हो सकता डैड मैं अक्षे से प्यार करती हूँ और हम दोनों सच्छे प्यार करते है तू चुप रहे बेकूफ लड़की देख्षा ने हिम्मत करके कुछ कहना चाहा तो राधा मोहन फौरन गुर रहा तुझे मेरे लाट प्यार ने बिगाड रखा है तू इस चाल बाच के चक्कर में फसकर मेरी बदनामी करने पर तुली हुई है नहीं डेर अक्षे वैसा बिल्कुल नहीं ये जैसा आप सोच रहे हो तू मूर्ख है तेरी आखों पर पट्टी पढ़ी हुई है क्या सही है क्या गलत तुझे नहीं दिखाई दे रहा है ये शातिर लड़का तेरे जरिये मेरे करोणों की जायदाध हतियाने पर लगा हुआ है पर मैं इस कमीने के नापाक मनसूबे कभी पूरे नहीं होने दूँगा आप कलच सोच रहे हो अक्षे ने तुरंद विरोध किया मैं बिल्कुल सही सोच रहा हूँ दुष्ट राधा मोहन ने दात पेस्ते हुए बोला और जेप से गुस्से में रिवॉल्वर निकालकर अक्षे पर तान दी और आज तुझे खत्म करके तेरे गंदे मनसूबों को भी खत्म कर दूँगा अक्षे का चहरा सफेध होता जा रहा था तभी दीक्षा अक्षे के आगे खड़ी हो गई और दृड़ता से बोली आप हमारे प्यार को गलत समझ रहे हैं अगर आप सजा देना ही चाहते हैं तो पहले मुझे सजा दीजिए च्योंकि प्यार की शुरुवात मैंने ही की थी तु हट जा नादान लड़की राधा मोहन रिवॉल्वर ताने गुर राया नहीं हट जा नहीं राधा मोहन ने गुस्से में फायर जोंग दिया गोली दीक्षा के सीने में समा गई खून के छीटे बिखर गए दीक्षा बिना आवास के कटे पेड़ की तरह फर्ष पर धेर हो गई ये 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 आपने क्या कर दिया अक्षे खून से सनी दीक्षा के जिस्म को उक्षन भर अपलग देखता रहा फिर चीखा राधा मोहन खुद भौचक हो उठा उसे काटो तो खून भी नहीं भे अभी दर्वाजे को ठेल कर कोई अंदर आया खाकी वर्दी वाला था जिसकी वर्दी पर चस्पा नेम स्लीपर लिखा था अनोखे लाल उसने जब अंदर का नजारा देखा तो बोला ये क्या किया और बिना किसी का जवाब सुन कर दीक्षा की ओर लपका दीक्षा जो खून से सनी हुई फर्ष पर पड़ी थी उसने कलाई पकड़ी और पास रिवॉल्वर लिये राधा मोहन को देखा और बोला मार डाला तुमने इसे राधा मोहन रिवॉल्वर फेक कर दीक्षा की ओर लपका और उसको अपनी बाहों में भरना चाहा मैं इंस्पेक्टर अनोखेलाल फ्रॉम क्राइम ब्रांच मुझे इंफॉर्मेशन मिली थी कि इस होटल में एक वांटेज अपराधी कि किसी के साथ कोई डील होने वाली है जो कि गैर कानूनी है इसलिए मैं यहां आया था लॉबी से गुजर रहा था तो कमरे में गोली चलने की आवाज सुनी अनोखेलाल ने कहा और जेब से फोन निकाल कर किसे से कुछ बात की फिर फोन जेब में रखकर बोला वैसे तुम लोगों का क्या मैटर था? क्यों माडाला इस लड़की को? कोई कुछ नहीं बोला अनोखेलाल ने फर्ष पर पड़ी रिवॉल्वर को जेब से रुमाल निकाल कर उससे पकड़ा फिर अनोखेलाल ने राधा मोहन को घूरा मेरा नाम राधा मोहन है मैं एक बिजनिसमैन हूँ राधा मोहन कहने लगा देख्षा मेरी एक लौती संतान थी वह इस लड़के उसने अक्षे की तरफ इशारा करते हुए कहा इससे प्यार करती थी दोनों भाग कर शादी करना चाहते थे ओ, तो ये मैटर था अनोखेलाल बीच में ही लपका तब तो ये हत्या एक आनर किलिंग है आई न, आप फिल्कुल गलत सोच रहें इंस्पेक्टर साहब अक्षे टोका, अनोखेलाल अक्षे की तरफ पल्टा उसे घूरा, नाम क्या है तुम्हारा उसने पूछा, अक्षे हम, तो सच क्या है अक्षे ने बधवाज से खड़े राधा मोहन की तरफ देखा आप गलत सोच रहें इंस्पेक्टर साहब अक्षे से पहले राधा मोहन बोला जैसा आप सोच रहे हैं वैसा होता तो क्या अक्षे जिन्दा होता क्या उसका भी वही हश्र नहीं हुआ होता जो दीक्षा को हुआ अनोखे लाध हर बड़ाया फिर उसकी आखे सोचनी मुद्रा में सिखुर्ती चली गई हम तो सच्चाई क्या है फिर उसने पूछा आखिर ऐसी क्या वज़ा थी कि आपको अपनी बेटी पर गोली चलानी पड़ी मैं उसे सर्प्राइज करना चाहता था क्या? बेटी को गोली मार कर आप उसे सर्प्राइज करना चाहते थे सर्प्राइज करनी का या तरीका तो मैंने पहली बार सुना है बेटी को ऐसा सर्प्राइज कि उसकी जान ही ले लो यह सच है इंस्पेक्टर साहब प्रवाइन वक्त पर आगया था फिर भी जो अपनी बेटी को मार सकता है वह उसके प्रेमी को क्यों छोड़ेगा जो सजा एक को मारने की है वही दो को मारने की भी तो है मेरे एन वक्त पर आने की वज़े से आप ऐसा नहीं कर सके एक गोली चराने में कितना वक्त लगता है अनोखे लाल ने पल भर सोचा फिर बोला ठीक है मैं आपकी बात मान लेता हूँ तो आप बताएए कि आपने अपनी बेटी को गोली क्यों मारी ये मत कहिएगा कि आप गोल या बात बिलकुल भी नहीं पच रही है इससे पहले मुझे अपच हो जाए पूरा मामला समझाए आखिर अपनी बेटी को आपने गोली क्यों मारी स्टर्प्राइज करना चाहते थे इसलिए लेकिन क्यों राधा बोहन ने कुछ पल सोचा फिर बताना शुरू गिया दे को सैल बत्तमीज बना दिया था उसमें समाजिकता का कोई ज्यानी नहीं था नैतिकता से दूर दूर तक संबंदी नहीं था जबकि मैं चाहता था कि वह एक दिन समाजिक लड़की बने नैतिकता सीखे किससे कैसे विवहार करना चाहिए उसे पता चले और इसके लिए मे धोर भी होना मेरे बस में नहीं था और ना ही मैं करना चाहता था वह जानती थी यह बात कि मैं उसे कितना चाहता हूँ इसलिए उसे किसी भी बात की परवार नहीं थी वह दिनो दिन बिगड़ती जा रही थी मैं उसे सुधारनी के लिए हर शन परिशान रहता था एसे मैं एक दिन वह आक्षे को घर लेकर आई उसे अपना फ्रिंड बताया पर मेरी गहरी आखों ने देखते ही अनुमाल लगा लिया था कि दोनों सिर्फ फ्रिंड नहीं है आक्षे से बात करने के बाद ये क्लियर हो गया था कि दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं अक्षे लड़का तो मुझे अच्छा लगा लगा कि जीवन में पहली बार देख्षे ने धंगा काम किया है जो खुद के लिए एक काबिल वर्चुन सकी देखिए मैं पुराना जरूर हूँ पर मुझे कई पुरानी बाते पसंद नहीं जातपात, छुआ छूत, हैसियत, आउकात यह सब मेरे लिए बेब मतलब की बाते हैं तब तो आपको बेटी की प्यार से कोई आतराज तो होगा नहीं बीच में अनोखे लाल ने डोका हाँ, मुझे इनकी प्यार से कोई आतराज नहीं तो फिर बात यहां तक कैसे पहुँची पर मैं अपनी जिद्धी बेटी को सुधारना चाहता था अनोखे लाल की बात को नजर अंदास करते हुए राधा मोहन बोलता चला गया मैंने अक्षय से इस बारे में बात की थी अक्षय ने दो तीन दिन का टाइम मांगा और फिर उसने मुझे एक रास्ता सुझाया क्या था वा रास्ता इसने कहा था कि हालात ऐसे पैदा कीजिए कि देख्षय उसके साथ घर से भागने को तयार हो जाए ये कैसा रास्ता था दिख्षय कैसे सुधर सकती थी अक्षय का कहना था कि जब कुछ महीने बाहर बुरे हालात में रहेगी कई अच्छे बुरे अनभ़ों से गुजरेगी तो सुधर सकती है हालात सबसे بैदर सिक्षक होते हैं जो इंसान और शेतान को शेतान बना देते हैं सिधार्थ अपने महल से निकले और समाज के कही लोगों को देखा, कही घटनाओं को देखा, तो उनके विचार बदले और उन्हें बदले विचारों ने आगे चल कर उन्हें अगवान गौतम बुद्ध बना दिया, शन भर के लिए रुका आराधा मोहन पुना बोला, अक्ष आता था कि वह सुधरे, अताब फिर एक प्लान बना, कैसा प्लान, कि देख्षा कैसे भागेगी, भागने के बाद क्या क्या होगा वगएरा वगएरा, जैसा कि इन हालातों में होता है, प्लान के पहले चरण में मैंने एक रूढ़ी वादी पुराने ख्यालातों वाले भा भागने के लिए तयार हो जाए, आप से तंग आकर, हाँ, वाह, जीवन में पहली बार सुन रहा हूँ कि एक बेटी को सुधारने के लिए उसका बाप उसे उसके प्रेमी के साथ भगा आ रहा है, खेर, आगे बताईए, पहले चरण में हमें जल्दी ही सफलता मिली, देख् ऑक्षय के साथ भाग कर शादी करने को तयार हो गई, आक्षय के पांस पहुंच गई, आक्षय और मेरा दोनों का एक ही प्लान था, अक्षय भी देख्शय के साथ घर से भाग गया, दूसरे चरण में एरिया जहां यहोते वहां पहुँच कर डराने का काम करना था, और एक जगा ना ठहरने देने का काम यानि जगा बदलते रहे मुसीबितों का सामना करते रहे इस प्लान के मताबिक ऐसे हालात क्रियेट किये गए थे ताकि देखशा घर से रुपए पैसे लेके न भागे इन्हें डराने तथा जगा बदलते रहने को मजबूर करने के लिए मैंने कुछ लोगों को भीजा था एक मिनट अनोखिलाल ने डोका आपको अक्षे के उपर इतना विश्वास था कि आपने अपनी बेटी को उसके हाथ में छोड़ दिये भागने के लिए हाँ बदनामी हो जाएगी इससे भी नहीं डरे पहली बात प्लान के मताबिक ऐस्ता उजागर नहीं होने देना था कि देख्षा घर से भाग गई है बलकि हर कोई पूछता था तो यही कहा जाता था कि वा दो महीने के लिए अब किसी रिष्टेदार के यहां गई है हम पर पुलिस में रिपोर्ट तो लिखा ही दी होगी जब बेटी रिष्टेदार के यहां गई है तो पुलिस में रिपोर्ट क्यों लिखाता अनोखे लाल बुरी तरा जहिब गया ओ, ठेक वैसे क्या आपको पता था कि दो महीने में देख्षा सुधर जाएगी ना सुधरती तो समझ लेता कि मेरी किस्मत में यही लिखा है इसका कारण था कि मेरे पास दो महीने का ही समय था इसलिए मैंने रिस्क लेया था मैं कुछ समझा नहीं देख्षा के बालिग होने में सिर्फ दो महीने बचे थे देख्षा यही सोचकर घर से भागी थी कि वो बाहर जाकर अक्षा से जल्द ही शादी कर ले पर जैसा कि प्लान था कि अक्षा के जरिये देख्षा के मन में यह बात बिठाई गई कि मंदिर में की गई शादी कोई माइनी नहीं रखते कोट में शादी बालिग होने पर ही होती है देख्षा एक पड़ी लिखी लड़की है वह तो यही सोचती थी कि यहां से भाग कर शादी कर लेगी क्योंकि उसका वही प्लान था पर क्योंकि हमारा प्लान था उसे दर बदर की ठोकरे खिलाना ताकि वह समाजिक बन सके बीच में अनोखे लाल ने टोगा जी हाँ, यही हमारा मकसद था और अक्षा भी हमारे प्लान में शामल था इसलिए हमारा प्लान कामियाब हो रहा था देख्षा में काफी सुधार आ रहा था अक्षा समय समय पर मुझे फोन करकी बताता रहता था मैं बहुत खुश था दीक्षा में सुधार देखना चाहता था वो सच भी हो रहा था अगर दीक्षा बालिक होती तो तो फिर यह प्लान कैसे बनता कोई कारण ही नहीं था उसे शादी करने से रोके रखने का फिर आगे क्या करते आप आगे मैं उसकी पूरी शादी करा दे था मेरे लिए तो नयान का तारा थी उसकी खुशी ही मेरी खुशी है आप शुरू में ही थोड़े स्ट्रिक्ट रहे होते तो ये नौबत नहीं आती अक्सर माबाप बच्चों को जरूरत से जादा चाहने लगते हैं इतना कि उनकी गलत हरकतों को जान बूच कर बरदाश करते हैं और आगे चलकर वही नासूर बन जाती है खैर या बताईए ये सारा प्लान सफल हो रहा था जैसा आप चाहते थे वैसा हो रहा था तो फिर यहा गोली मर्डर की नौबत कैसे आ गई प्लान के आखरी चरण में हमें राजनगर वापस आकर इसी होटल में ठहर ना था इस बार जवाब अक्षय ने दिया था इसी होटल में क्यों? जिन हालातों में हम थे उनमें कोई फाइव स्टल होटल में कैसे ठहर सकता था? अपनी गलती का तुरंत एहसास हुआ शर्मिंदिगी में उसने होट गोल करके हा में सरह लया ठेक है फिर? फिर यहाँ इस होटल में राधा मोहन जी की एंट्री थी देख्षा को चौकाने की? I mean सर्प्राइस करने के लिए अनोखे लाल ने पूछा हाँ पर असले सर्प्राइस तब होता जब उल्टी सीधी बाते कहकर मैं अक्षे को गोली मारने का नाटक करता पर हमें पहले सही पता था कि देख्षा बीच में आ जाएगी क्योंकि कोई भी प्रेमी का आपने प्रेमी को इस तरह से मरते नहीं देखना चाहती और इसी तरह घलती से उसने गोली खाली राधा मोहन ने जवाब दिया तो आखिर गोली मारकर आप देख्षा को कैसे सर्प्राइस करते सर्प्राइस तब होता जब गोली लगने के बास देख्षा सही सलामत जिन्दा होती बच्चोंकती फिर उसे सब प्लान समझ आता और वो बस सर्प्राइज होकर रह जाती कैसे? भला गोली खाने से कोई सर्प्राइज कैसे होता है दिख्षास दिंदा कैसे होती? जादू के जोर से? फूक मारो और मुर्दा उठकर बैठ जाए ऐसा ही होता कैसे? क्योंकि गोली नकली थी अनोखे लाल अदा से मुस्कुराया और बोला नकली गोली किसी की जान नहीं ले सकती राधा मोहन जी आप जूट मूट की बहाने बाजी से बच नहीं सकते इंस्पिक्टर साहाब राधा मोहन जी सही कह रहे हैं वह सच है देख शाद नकली गोली से मारी जानी थी क्योंकि उसे सर्प्राइज करना था जान से मारना नहीं अक्षर ने जोड दे कर बोला तो फिर ये कैसे मर गई? नकली गोली से कोई मरता नहीं है तो कैसे मर गई ये? बताओ अभी हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि मेरे रिवॉल्वर की गोलियां बदली गई है किसे ने जान बोच कर नकली गोलियों की जगा असली गोलियां डाल दी किसने? पता नहीं अनोखे लाल ने बारी बारी से राधा मोहन और अक्षे को भूरा दीक्षा को गोली मार कर सर्प्राइज करने का आईरिया किसका था? अक्षे का अनोखे लाल अक्षे की तरफ घुमा और चुबती हुई नजरों से उसकी तरफ देखा मैं केवल सुझाओ दिया था, सिचुएशन के हिसाब से वह सही था पर मुझे नहीं पता था कि ऐसा हो जाएगा, मैं उसे सच-मुच बहुत चाता था अक्षे बेहत दुखी स्वर में पहले ही बोल पड़ा इसकी बात पर यकीन करो इंस्पक्टर, इस पर शक करना व्यर्थ है कोई अपने पैरों पर कुलाडी क्यों मारेगा? राधा मोहन राए अक्षे की बात का समर्थन किये मतलब? अनोखे लाल ने आखे चोड़ी की अकर रिवॉल्वर की गोलियों में फिर वदल ना किया गया होता तो कुछी दिन में दीक्षा की शादी अच्छे से हो जाता और मेरी करोडो समपत्ती की ये दोनों वारिस बन जाते ओ सही का अनोखे लाल सहमती सिस्तर हिलाने लगा बिगड़ी हुई दीक्षा को सुधारनी का तो ये नायाब तरीका था फिश्वसनी ये प्लान आप दोनों ने मिलकर बनाया था आप दोनों ही जानते थे इस प्लान के बारे में फिर किसी अनेने गोली की अदला बदली कैसे की किसी तीसरे को प्लान के बारे में कैसे पता चला किसने कहा क्या प्लान सिर्फ हम दोनों को ही पता था मतलब कोई और भी जानता था हाँ, अनोखे लाल को बताया गया हम, अनोखे लाल ने गंभीरता से हुंकार भरी, फिर अक्षय की तरफ पल्टा तुम्हें भी किसी पर शक है? कोई ऐसा जिससे तुम्हारे और दिख्षा के रिष्टे से जलन हो? अक्षय हिचकिचाया ऐसे हैं तो कुछ लोग, लेकिन उन्हें प्लान के बारे में नहीं पता है वो मैं देख लूँगा, नाम बताओ, अक्षय ने नाम बताए कभी वहाँ कुछ पुलिस वाले और आ गए, शायद अनोखे लाल ने फोन करकर उने बुलाया था पुलिस वालों ने वहाँ पर आवश्य कारवाई शुरू कर दी राधा मोहन जी, जब तक असली मुझरिम हमारी पकड में नहीं आता तब तक आपको हमारी कस्टेडी में रहना होगा क्योंकि गोलियां किसी ने भी बदली हो, प्रत्यक्ष रूप से गोली तो आपके ही आतों से चली है राधा मोहन का चहरा बिगडने लगा, वाजजबाती होने लगा